चलो बच्चों, मिलकर जोड़ के सवाल हल करते हैं। देखो, यहाँ कितने तोते और कबूतर हैं। आओ इन्हें गिन कर देखते हैं। एक, दो, तीन, चार। चार हैं तोते। अब कबूतर की संख्या को गिने। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच कबूतर हैं। यानी यहाँ पर चार तोते और पाँच कबूतर हैं। यहाँ सब मिलाकर कुल कितने पक्षी हैं? क्या आप बता सकते हैं? तो हम कैसे पता करेंगे कि कुल मिलाकर कितने पक्षी हैं? आओ इसे हम इस फ्रेम में हल करते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास चार तोते हैं, तो हम यहाँ चार लिख देंगे। और क्योंकि हम तोते की संख्या में कबूतर की संख्या को मिला रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर जोड़ का चिन्ह लगाएँगे। मिलाना मतलब जोड़ करना। और कबूतर की संख्या कितनी है? पाँच है। तो चलो पाँच को यहाँ लिख देते हैं। और अब पता करते हैं कि चार जोड़ पाँच कितना होगा। तो चलो देखते हैं कि चार जोड़ पाँच कितने होते हैं। इसके लिए हम इन पक्षियों की संख्याओं को गिनेंगे। तो चलो गिनती शुरू करते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। इसका अर्थ हुआ कि चार जोड़ पाँच बराबर नौ होता है। तो यहाँ सब मिलाकर कुल नौ पक्षी हैं। यहाँ कितने बल्ब और टॉर्च हैं? चलो बल्ब की संख्या को गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार। ये तो चार है। और टॉर्च? एक, दो, तीन। टॉर्च तीन है। यानी यहाँ पर चार बल्ब हैं और तीन टॉर्च हैं। अब बताओ कि यह सब मिलाकर कितने होंगे?
तो कैसे पता करेंगे कि सब मिलाकर कितने होंगे? बिल्कुल पिछले उदाहरण की तरह। इस फ्रेम पर हमने यहाँ लिखा बल्ब की संख्या को और यहाँ पर हमने जोड़ का चिन्ह लगाया, क्योंकि जोड़ मतलब मिलाना, और हम बल्ब और टॉर्च की संख्या को मिला रहे हैं। इसलिए यहाँ पे हमने लिख दी ये टॉर्च की संख्या, टॉर्च कुल तीन है। और अब पता करेंगे कि चार जोड़ तीन आखिर कितना होगा। तो देखते हैं कि चार जोड़ तीन बराबर कितने होते हैं। तो चलो इन्हें गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। इसका मतलब है कि चार जोड़ तीन बराबर सात हुआ, यानी यह सब मिलाकर सात चीज़ें हैं।
अब इस टोकनी को देखो। इस टोकनी में कुछ टमाटर और कुछ गाजर रखी हुई है। यहाँ पर कितने गाजर और टमाटर हैं? देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। छह तो गाजर हैं। और टमाटर कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। कुल पाँच टमाटर हैं। यानी यहाँ पर छह गाजर हैं और पाँच टमाटर हैं। पर यह सब मिलाकर कितने होंगे? क्या आप बता सकते हो?
तो हमने यह फ्रेम बना लिया और यहाँ हमने गाजर की संख्या को लिखा और फिर जोड़ का चिन्ह लगाते हुए लिखा टमाटर की संख्या को। और अब हम करेंगे जोड़ और बताएँगे कि छह जोड़ पाँच कितने होंगे।
तो बस, अब पता करना बहुत आसान है। देखते हैं छह जोड़ पाँच बराबर कितना होगा। तो इसके लिए हमें इन सभी को गिनना होगा। गाजर और टमाटर की कुल संख्या कितनी है? बिल्कुल सही, यह सब मिलाकर है ग्यारह, यानी एक इकाई और एक दहाई। तो इस तरह यह सब मिलाकर कुल ग्यारह होंगे।
अरे वाह पिंकी, इतनी ट्रॉफियाँ।
हाँ राजू, ये आठ ट्रॉफियाँ मुझे ड्राइंग प्रतियोगिता में मिली हैं। ये मेरी आठ ट्रॉफियाँ।
मेरे पास भी सात ट्रॉफियाँ हैं।
वाह!
ये रही मेरी सात ट्रॉफियाँ। यह सब मिलाकर कुल कितनी होंगी?
चलो इनका जोड़ करते हैं। ये मेरी आठ ट्रॉफियाँ।
और ये मेरी सात ट्रॉफियाँ।
तो आठ और सात जोड़ने पर कितने होंगे? चलो देखते हैं। तो अब देखिए, ये है आठ ट्रॉफियाँ और इसमें हम मिला रहे हैं, यानी जोड़ रहे हैं ये सात ट्रॉफियाँ। तो गिनिए कुल कितनी है? बिल्कुल ठीक, यह कुल पंद्रह है, यानी पाँच इकाई और एक दहाई। इस तरह से यह सब मिलाकर हुई पंद्रह ट्रॉफियाँ। तो अब आप वीडियो को कुछ समय के लिए रोकिए और इन सवालों का उत्तर बताइए। इन्हें अपनी कॉपी पर लिख लीजिए और इन्हें हल कीजिए। मुझे पूरा यकीन है आप सभी ने उत्तर निकाल लिए होंगे और आपके उत्तर बिल्कुल यही होंगे। और अगर आपका उत्तर गलत है तो आप एक बार फिर से इस वीडियो को शुरुआत से देखिए। फिर मिलते हैं।